हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं एक ऐसे वेबसाइट के बारे में, वो भी गवर्नमेंट का साइट है, वो उसमें कोई रिस्क नहीं है। ऐसे वेबसाइट के बारे में जानने वाले हैं जिसकी मदद से आप लोग चेक कर पाएंगे कि आपके आधार नंबर से कितने सिम कार्ड रजिस्टर्ड हैं। ये बिल्कुल लीगल है चेक करना। तो फ्रेंड्स, इस बात का मैं यहाँ पर प्रूफ भी देने वाला हूँ कि ये बिल्कुल गवर्नमेंट का साइट है। इस पर चेक करते हैं यदि आप लोग, तो आपको कोई भी रिस्क नहीं है आपके सिम कार्ड को इस साइट पर रजिस्टर्ड करने से। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चलिए फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे मैं क्रोम चलाता हूं तो क्रोम को ओपन कर रहा हूं। यहाँ पर आपको सर्च करना है D G telecom dot G O V dot in. इस साइट को ओपन कर लेना है। डॉट जी ओ वी का मतलब आप लोग समझते हैं कि गवर्नमेंट का साइट है। ये इस बात का सबसे बड़ा प्रूफ है कि यह गवर्नमेंट का साइट है। यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको ये कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा यहाँ से। तो इसे आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर आपको अपना कोई भी मोबाइल नंबर, जो भी मोबाइल नंबर आधार से रजिस्टर्ड है, उसे यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर फटाफट मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी को फिल करने के बाद इस वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे इस मोबाइल से, मतलब जो नंबर आधार में रजिस्टर्ड है उस आधार कार्ड से सिर्फ एक ही नंबर यहाँ पर रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पर आप लोग इस तरह आपके आधार नंबर से जितना भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो उसका लिस्ट यहाँ पर आ जाएगा। आपके आधार कार्ड से जितना भी नंबर है, सिम कार्ड हैं, वो उसका लिस्ट यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप लोग किसी भी आधार कार्ड से जितना भी सिम निकला है उसका डाटा यहाँ से ले सकते हैं। और ये बिल्कुल लीगल साइट है, यहाँ पर देख सकते हैं भारत सरकार का साइट है। तो यहाँ से आप लोग डाटा ले सकते हैं अपने नंबर का। I hope यह छोटा सा वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।